अब जिनको methi खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं है, वो भी किलो के किलो यहाँ पर methi खरीदेंगे और इसी तरीके से पराठा बनाकर खाएँगे। बहुत ही ज़्यादा testy हेल्थी सर्दियों की recipe आपको ज़रूर पसंद आने वाली है। बच्चों को भी ये बड़े चाव से खाने वाले हैं इस पराठे को। देखिए कितने अंदर तक इसकी स्टफिंग भरी है। आज हम अलग तरीके से बनाने वाले हैं ढेर सारी मेथी के पराठे। नमस्कार फ्रेंड, मैं हूँ संगीता और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके अपने रसोई में। आशा करती हूँ आज की ये recipe आपके लिए हेल्पफुल होगी। और यदि recipe ज़रा भर भी अच्छी लगे ना तो प्लीज़ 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 लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन भी ज़रूर से दबा दीजिएगा, अपना फीडबैक मुझे ज़रूर से कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। तो इतने testy और हेल्दी से पराठों को बनाने के लिए हमें कुछ भी नहीं चाहिए, बस methi चाहिए, आलू चाहिए और आटा चाहिए। चलिए बना लेते हैं। methi का इस्तेमाल हम कई तरीके से करते हैं। सीड्स का इस्तेमाल करते हैं, जिसकी पत्तियों में तो जितना विटामिन होता है बहुत सारा, और यदि किसी को डायबिटीज़ वगैरह होगा तो इसकी पत्तियाँ ना ज़्यादा कड़वी नहीं होती। ऐसे भी जैसे आप सब्जी वगैरह कट कर रहे हैं, यानी कि हम इसके जब पत्ते साफ़ करते हैं तो तब हम इसको धो के, और ऐसे भी तुम मुंह में डालोगे तो बिल्कुल भी कड़वे नहीं होते, बल्कि आपको इसका अच्छा सा स्वाद आएगा। तो ज़रूर से यहाँ पर आपको लाभ उठाना चाहिए जब भी आप methi के पत्ते या फिर सीड्स ऐसे खाते हो। रात को जैसे एक चम्मच यहाँ पर methi के दाने आपने भिगा लिए, सुबह इसका पानी सहित आप तो ये डायबिटीज़ में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा आपको, और साथ में और चीज़ों के लिए भी, यानी कि ये पेट की जो समस्याएं होती हैं ना उसमें भी कारगर होता है। methi को मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया और उसकी पत्तियों पत्तियों का ही हम इस्तेमाल करेंगे, डंडियाँ वगैरह हम सब्जी में इस्तेमाल करेंगे। methi को मैंने यहाँ पर अच्छे से इसकी पत्ती पत्तियों का इस्तेमाल किया। इसकी पत्तियाँ तोड़ के हमने यहाँ पर दो से तीन पानी से धो ली हैं। मैंने यहाँ पर एक कॉटन के कपड़े में पंखे के नीचे थोड़ी देर यहाँ पर, ताकि इसका पानी निकल जाए, तब तक हमने इसको रखा था। ये सूख गई है। आलू मैंने यहाँ पर चार मीडियम साइज़ के बॉयल किए थे, इनमें भी मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। इसको हम कद्दूकस कर लेंगे, इसमें भी कोई गांठ वगैरह ना हो। अब हम क्या करेंगे, methi लेंगे और methi की जो पत्ती पत्तियाँ हैं ना, इसको चॉपिंग बोर्ड में डालेंगे और बारीक बारीक सा इसको कट करेंगे। पर ध्यान रखना है हमने, कभी भी सब्जी जैसे हम पालक लाते हैं या फिर साग लाते हैं या फिर इसी तरीके से यहाँ पर जैसे हम methi ला रहे हैं ना, तो methi को हमने कट करने के बाद नहीं धोना है, नहीं तो इसका सारा विटामिन चला जाता है। तो आप पहले अच्छे से यहाँ पर धो लीजिएगा, साफ़ करने के बाद धो लीजिएगा, तब यहाँ पर कट करें। तब ऐसे हमारा पूरा जो विटामिन रहता है सब्जियों का वो सब हमको मिलता है। methi को मैंने यहाँ पर इसकी पत्तियाँ हमने अच्छे से यहाँ पर कट कर ली हैं। अब आधा methi की पत्तियाँ हम आटे के साथ यहाँ पर इस्तेमाल में लाएंगे। अब बाकी हम चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पर मैंने एक पैन ले लिया है, गैस कर देते हैं ऑन। इसमें डालेंगे आधी चम्मच के बराबर तेल या एक चम्मच डाल दीजिएगा। आधी छोटी चम्मच हम ajwayan डालेंगे और आधी छोटी चम्मच यहाँ पर जीरा। methi का पराठा हो फिर आलू का पराठा हो, इसमें थोड़ा सा जीरा और ajwayan आप डाल दो तो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं। दो मैंने मीडियम साइज़ की मिर्च भी डाल दी और एक टुकड़ा अदरक का भी यहाँ पर कद्दूकस कर लिया था। इनको हम भून लेंगे जीरे के साथ। जीरा हमारा अच्छा सा ब्राउन हो गया था, साथ में यहाँ पर ajwayan भी। अब हम इसमें डालेंगे methi, अपने जो methi के पत्ते हैं।
अभी तो methi ज़्यादा दिख रही है, लेकिन जैसे हम यहाँ पर इसको भूनेंगे, यानी कि भूनने का प्रोसेस शुरू करेंगे, तैसे यहाँ पर सिंक होती जाएगी। और पत्तियाँ, पत्तियों का ही हमने इस्तेमाल किया है। डंडियों का हम सब्ज़ी बनाकर इसकी खा लेंगे और भी किसी चीज़ में आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो। तो देखिए थोड़ी देर बाद यहाँ पर ये सिंक होने लग गई हैं और थोड़ा सा ये मॉइस्चर भी छोड़ेंगे, लेकिन हमें यहाँ पर मॉइस्चर बिल्कुल नहीं चाहिए, नहीं तो ये पराठे जब भरेंगे ना हम तब फटने लगेंगे। हम क्या कर सकते हैं, एक प्रोसेस और कर सकते हैं। हल्का सा जैसे यहाँ पर ये भूनने की प्रोसेस में जाएगा, जैसे पानी रिलीज़ करने लगेगा तो हम उसके बाद इसका पानी हम एक छन्नी में डालकर इसका आटा लगा सकते हैं। तो ये भी एक अच्छा सा सोल्यूशन है। हमने नमक डाल दिया है, लेकिन ऐसे ये थोड़ा सा थोड़ी देर बाद ही इसका पानी जो है सूखने लगेगा। हमने पूरी तरीके से इसका मॉइस्चर सुखा रखा था, फिर भी थोड़ा सा यहाँ पर इतना सिंक हो गया है। अब इतनी methi से हम क्या पराठे बनाएंगे, हमें थोड़ा सा यहाँ पर इसके साथ चाहिए आलू या फिर paneer आप डाल दीजिएगा। ये ज़्यादा मात्रा में methi का इस्तेमाल करें। ऊपर से डालेंगे फ्लेवर के लिए हरा धनिया और बढ़िया से यहाँ पर मिला लेते हैं। चाहे तो आप प्याज भी थोड़ा सा बारीक कट करके डाल सकते हो। जीरा तो हमने इसमें डाला ही है, साथ में आप थोड़ा सा अमचूर भी डाल सकते हो, थोड़ा सा यहाँ पर प्याज भी डाल सकते हो बारीक कट करके, लेकिन प्याज आप बाद में डालिएगा या फिर भूनते टाइम डाल दीजिएगा। तो हम पहले अच्छे से इसको मसाले के साथ मिला लेंगे। ज़्यादा मसाले अच्छे नहीं लगते, बस इसमें हरी मिर्च और अदरक धनिया ही इतना काफ़ी है। जीरे का अच्छा फ्लेवर आएगा। अच्छे से मिलाने के बाद हम यहाँ पर इसको एक बर्तन में निकाल लेते हैं और जब तक हम आगे की प्रोसेस करते हैं तब तक इसको यहाँ पर ठंडा होने देंगे, यानी कि जब तक हम आटा वगैरह लगाते हैं इसके लिए तब तक ये ठंडा भी हो जाएगा थोड़ा सा। तो methi वाले मिश्रण को हम थोड़ा सा यहाँ पर ठंडा करेंगे, नहीं तो यहाँ पर जैसे हम इसके पराठे बनेंगे ये गर्मा गर्म में पराठे भी नहीं भर पाएंगे और फटने भी लगेंगे। तो थोड़ा सा ठंडा कर लेते हैं जब तक हम आटा लगाकर तैयार करते हैं। तो ये वाले प्रोसेस हमने पहले कर देना है। यदि आप इसी तरीके से methi और आलू के पराठे बना रहे हो। आटा लगा लेते हैं। आटा के लिए मैंने यहाँ पर नॉर्मल सा गेहूं के आटे का इस्तेमाल किया है। आजकल सर्दियों में मक्की का आटा आता है या फिर आप रागी का आटा ले सकते हो, मल्टीग्रेन आटा तो थोड़ा थोड़ा आप और भी इस्तेमाल इसमें कर सकते हैं, या मल्टीग्रेन आटा। तो हम क्या करेंगे, methi हमने जो कट के रखी थी अब बाद में मैंने थोड़ी सी बचा ली थी, बाकी हमने अंदर की स्टफिंग के लिए यहाँ पर आलू के साथ मिला लिया है, पका लिया है। अब हम इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे हल्का सा, और थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और आटा लगाकर तैयार करेंगे। आटा लगाते टाइम भी हमने थोड़ा सा यहाँ पर आप ajwayan भी डाल सकते हो, थोड़ा सा नमक भी डाल सकते हो। नमक को हमने यहाँ पर कम ही रखना है। अंदर भी मैंने थोड़ी सी स्टफिंग में कम ही नमक रखा था। पराठा हम कोई भी बनाते हैं ना, जैसे आलू गोभी या फिर methi के, तो बाहर की लेयर भी थोड़ी सी हल्की सी नमकीन होनी चाहिए, नहीं तो अंदर से स्टफिंग तो नमकीन रहेगी लेकिन बाहर से यहाँ पर फीका सा लगता है पराठे में, फिर उतना स्वाद नहीं आता है। तो नमक का इस्तेमाल कम ही करना है, लेकिन ज़रूर से करना है। आटा हमने सॉफ्ट लगाकर तैयार कर लिया है, देख सकते हो आप कितना सॉफ्ट ये आटा लग के तैयार हुआ है।
इस आटे से हम पूड़ी बना सकते हैं, नॉर्मल यहाँ पर प्लेन पराठा बना सकते हैं, जैसे हम methi के नॉर्मली पराठा यहाँ पर बनाते हैं या थेपला वगैरह। अब यहाँ पर आलू और जो methi का हमने यहाँ पर अंदर के लिए स्टफिंग बनाई थी उसमें मैं थोड़ा सा यहाँ पर paneer ऐड कर रही हूँ। तभी करना है जबकि ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए, गर्मा गर्म में नहीं डालेंगे। आप चीज़ भी यहाँ पर डाल सकते हो, पसंद करते हो तो ज़रूर से डालें, नहीं तो यहाँ पर स्किप भी कर सकते हो। अब और यहाँ पर ये फ्लेवरफुल बनेगा। प्याज भी इसमें ऐड कर सकते हैं, प्याज भी अच्छा सा क्रंच देता है पराठों के साथ। और मैं थोड़ा सा यहाँ पर बताना चाहती हूँ, यदि थोड़ा सा भी यहाँ पर methi में आपका मॉइस्चर रह गया तो थोड़ा सा आप इसमें बेसन डाल दीजिएगा, या फिर आलू गर्मा गर्म आप मैश कर रहे हो तो थोड़ा सा बेसन डालने से कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ता है, बल्कि अच्छा सा स्वाद आता है। आटा हमारा ऑलरेडी यहाँ पर सॉफ्ट है, इसमें हम दोबारा से यहाँ पर पंच नहीं मारेंगे, दोबारा से सेट नहीं करेंगे, बल्कि मैंने थोड़ा सा इसको ढक के रखा था। अब डायरेक्ट इसकी लोई तोड़ेंगे और इसके यहाँ पर हम पेड़े बनाकर तैयार करेंगे। थोड़ा सा सूखा पतरन चाहिए हमें, हल्का सा हमने इसी तरीके से इसको दबाना है और इसकी कटोरी की शेप में लाना है। साइड साइड से हम इस तरीके से इसको राउंड राउंड करते लाएंगे ताकि इसमें एक कटोरी सी बन जाए। बीच में इसको ज़्यादा हम यहाँ पर पतला नहीं करेंगे, अंदर की स्टफिंग भरेंगे और इस तरीके से जैसे नॉर्मली हम यहाँ पर पराठा भरते हैं उसी तरीके से भरना है, एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं करना है इसमें, आसानी से भर जाएंगे, बस मॉइस्चर ना हो इस बात का ध्यान रखना है। हमारा बन गया है पराठा बेलना शुरू करते हैं। हल्का सा थोड़ा सा यहाँ पर सूखा पत्थर डालेंगे और थोड़ा सा पेड़े पे भी हाथों से थोड़ा सा पहले डायरेक्ट आप बेलन ना चलाएं, थोड़ा सा हाथों से दबाना है ताकि इसकी जो फीलिंग है अंदर तक चली जाए। डायरेक्ट बेलन चलाते हैं तो जो इसकी फीलिंग होती है ना अंदर की, जो हम स्टफिंग भरते हैं आलू या फिर गोभी किसी भी के भी यहाँ पर हम पराठे बनाते हैं तो फटना भी यहाँ पर स्टार्ट हो जाते हैं, साइड साइड तक नहीं जा पाते और इक्वल नहीं बेलते हैं। तो यहाँ पर आप पहले भी कोई सा भी पराठा बना रहे हो तो थोड़ा सा पहले हाथों से अच्छे से इसको दबा दीजिएगा, इससे आपका पराठा कभी भी नहीं फटेगा। तो देखिए कितना अच्छे से यहाँ पर हमने रोटी की भांति इसको बेला है, बिल्कुल भी दिक्कतें नहीं आती है पराठा बेलने में। इसी तरीके से हम और भी पराठे बेल कर तैयार करेंगे। नॉर्मली पराठा यहाँ पर इसी तरीके से बनाए जाते हैं। इस पराठे को रखते हैं एक प्लेट पे और दूसरा भी पराठा यहाँ पर बनाना मैं बताऊंगी। मैंने कई सारे पराठों की recipe आपके साथ शेयर की हुई है, आप कोई भी पराठे की recipe ले लीजिएगा, उसमें सेम आपको यहाँ पर प्रोसेस मिलेगा। और सबसे आसान और सरल पराठा बनाना भी मैंने बताया है, कैसे हम बिना यहाँ पर, जैसे मैंने मूली की recipe आपके साथ शेयर की है तो बिना निचोड़े भी मैंने लास्ट में एंड में दिखाया था आपको कि बस डायरेक्ट पहले हमने आटा लगा लेना और इसके बाद क्या करना है, मूली को कद्दूकस करना है, सारे मसाले मिलाने हैं। और ऐसे इसी तरीके से दो हमने पतली पतली सी रोटी बेलनी एक साइज में, बीच में मिश्रण भरना है। इसमें क्या होगा, आपको पूरी तरीके से उसका पूरा भरपूर पानी मिलेगा।
और पराठा भी नहीं फटेगा। तो बस सरल से सरल मैंने आपके साथ रेसिपी शेयर की हुई है, आप इसे भी ज़रूर से ट्राई करो, आपको बहुत अच्छा लगेगा। methi और आलू के testy से पराठे। तवा मैंने यहाँ पर गर्म कर लिया है, अब पराठे हम सेक लेते हैं। तो दोनों तरफ से पहले अच्छे से इसको अलटा पलटा के पका लेंगे। पलटाने के बाद जैसे इसमें ब्राउन कलर आने लगेगा तब हम इसमें तेल या घी डालेंगे और अच्छे से पराठे को सेक लेंगे चारों तरफ से, ताकि इसकी जो किनारे हैं वो भी पक जाएं अंदर तक और एक क्रिस्पी बने पराठा। पलटाते पलटाते अच्छे से कलर आने तक हमने इसको पराठा को बनाना है, क्योंकि इतने या सॉफ्ट ये पराठे बन जाते हैं बाद में बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाते हैं। तो जितना भी आप इनको क्रिस्पी क्रंची करना चाहते हो अच्छे से दबा दबा के यहाँ पर इनको सेक लीजिएगा पराठों को। पहला पराठा हमारा बन के तैयार हो गया, तुरंत ही इसको निकाल लेते हैं थाली या प्लेट पे। तो वो हमारा अभी गर्म है तो इसमें दूसरा पराठा सेकने के लिए रख देंगे। सेम प्रोसेस करना है, थोड़ी देर बाद ये भी सिक जाएगा। दोनों तरफ से पहले हमने डायरेक्ट यहाँ पर तेल नहीं डालना है, पहले अच्छे से इसमें अच्छा से इसको पकने दें आप। डायरेक्ट जब हम यहाँ पर इस तेल डाल देते हैं या फिर घी पराठा को बनाने के लिए, तब यहाँ पर थोड़ा सा इसमें कच्चापन भी रह जाता है। तो पहले हमने अच्छे से पहले पराठे को एक दो बार इसको सेक लेना है। जैसे इसमें ब्राउन कलर आने लगेगा तब हम यहाँ पर तेल या घी का इस्तेमाल करेंगे। तब यहाँ पर तेल और जो घी है वो जलता भी नहीं है, नहीं तो तेल और घी डालने के बाद पराठा बहुत जल्दी जलने लगता है, इसमें जो है कालापन ज़्यादा आने लगता है। गैस का फ्लेम भी ज़्यादा हाई पे नहीं रखना है और पहले एक दो बार अच्छे से सेक लीजिएगा। जैसे इसमें से अच्छा सा ब्राउन कलर आने लगेगा तब हम घी और तेल का इस्तेमाल करेंगे। तब यहाँ पर घी और तेल जलता नहीं है तो पराठा भी काला नहीं होता है। तो ये प्रोसेस है और पराठा अच्छे से सिक भी जाता है कोने कोने तक और ये खाने में और ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। तो हमने इसी तरीके से सारे पराठा बनाकर तैयार कर लेने हैं। देखिए जितना हम इनको धीमे आंच पे पकाएंगे उतना इसका स्वाद भी बढ़ेगा और उतना ही डार्क इसमें कलर भी आएगा। और पराठा यहाँ पर अगर फटा भी हो तो भी यहाँ पर ये फूलने लगेगा। दबा दबा के अच्छे से यहाँ पर पराठे को आप सेकते जाएं, बनाते जाएं और गर्मा गर्म इनको एंजॉय करते जाएं। ठंडा नहीं करना पराठा, नहीं तो इसका स्वाद थोड़ा सा यहाँ पर अजीब सा हो जाता है। कोई सा भी पराठा हो थोड़ा सा यहाँ पर आप ठंडा खाते हो तो दूसरे हिसाब से हो जाता है। गर्मा गर्म पराठों को घी के साथ एंजॉय करें, चटनी के साथ एंजॉय करें या फिर दही का रायता होगा इसके साथ एंजॉय करें। तो हमने यहाँ पर सारे पराठे एक जैसे बनाकर तैयार कर लिए हैं। methi के इतने testy और हेल्दी से पराठे, सर्दियों में ढेर सारी methi आ रही है। तो इसके खाली पराठे तो आपने कई बार ही खाए होंगे। नॉर्मली तो हम ऐसे डायरेक्ट यहाँ पर आटे के साथ गूंथ लेते हैं, पराठे बना लेते हैं नॉर्मली, लेकिन आलू के साथ एक बार आप ज़रूर से ट्राई करके देखोगे ना तो आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छे भी लगेंगे और खाने में स्वादिष्ट भी लगेंगे।
तो methi का आप यहाँ पर सर्दियों में भरपूर यहाँ पर इसका फ़ायदा उठा सकते हो। देखिए, मैंने यहाँ पर ढेर सारे पराठे, दो कप आटे में ढेर सारा यहाँ पर मेरा तो आटा भी बच गया था। इसके अंदर की स्टफिंग यहाँ पर ख़त्म हो गई थी। अब बाहर का जो पराठे का आटा है वो बचा है, तो आगे मैं इनको यहाँ पर ऐसे बनाकर खा लूँगी। पराठों की खास बात क्या है कि इसको हम चाय के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। इसके साथ चटनी वगैरह ना भी हो तो भी अच्छे अच्छे लगते हैं। नहीं तो आप इसको दही के रायते के साथ थोड़े से प्याज काट लीजिएगा। सुबह ब्रेकफास्ट में बना रहे हो तो इससे हेल्थी और testy नाश्ता तो आपके लिए हो ही नहीं सकता। आशा करती हूँ आज की रेसिपी आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट रेसिपी के साथ। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.